गुड मॉर्निंग दोस्तों, इससे अच्छी मॉर्निंग शायद हो नहीं सकती है। हम लोग जिस वैकेंसी का वेट कर रहे थे, जिसमें कि MP PATWARI की वैकेंसी है, अपनी जो रेवेन्यू इंस्पेक्टर की वैकेंसी है, साथ ही साथ फायरमैन की और भी बहुत सारी वैकेंसी, पर सबसे मेन जो हम वेट कर रहे थे वो है पटवारी, जो है भू अभिलेख जो हमारा विभाग होता है उसके अंदर, राजस्व विभाग के अंदर हमारा जो पटवारी की पोस्ट है वो आ चुकी है। अब इसके लिए आप लोग बिल्कुल रेडी हो जाएं अच्छी तरीके से। अब इसमें क्या-क्या होगा, क्या-क्या नहीं, हम ये सब डिटेल में देखने वाले हैं। जैसे कि अब ये जो हमारा विज्ञापन है, एग्ज़ाम अभी उसमें आ चुका है न्यूज़पेपर में। अब हमें क्या करना है, इसका नोटिफिकेशन आएगा, जल्द से जल्द आएगा, तो डिटेल नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा मैं उसका वीडियो बना दूंगी। इसमें वैकेंसी के लिए सबसे अच्छी वैकेंसी इसीलिए क्योंकि हमें बिल्कुल वेट नहीं करना है। अब क्या-क्या है इसमें देख लेते हैं। सबसे पहले कि इसकी डेट है ना, आवेदन की डेट है 5 से लेके 19 जनवरी 2023 की डेट है जनवरी में। फिर ऑनलाइन परीक्षा होगी बिल्कुल। इसमें एग्ज़ाम जो अपना सुधारने की डेट है वो 24 तारीख तक रहेगी। कोई भी त्रुटि हो जाती है तो उसको आप सुधार सकते हैं। अब मेन है एग्ज़ाम डेट 15 मार्च 2023 से शुरुआत है, मतलब आपके पास बहुत सारा टाइम है, आराम से आप पढ़ सकते हैं। अगर अभी तक कोई तैयारी नहीं की है तब भी तैयारी आप शुरू कर सकते हैं। अगली बात है कि भाई दो पाली में होता है, जैसा होगा हमेशा, है ना, एक नॉर्मल है ये, हमारा हमेशा ही होती आ रही हैं चीज़ें, वही है, कुछ चेंज नहीं है इसमें। अब जो परीक्षा जो हमारे शहर हैं ये सारे आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं, जैसे नीमच, रतलाम है, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, ये सब नॉर्मल सारे रहते हैं, सीधी है और रीवा भी है, है ना, ये सारे। इसके अलावा क्या रहेगा, कुछ वेबसाइट पे ही एप्लीकेशन होना है। फिर हमारा शुल्क कितना रहेगा, तो 500 रुपये जनरल कैटेगरी के लिए रहेगा जो फीस रहती है, और 250 रुपये हमारे जो अदर कैटेगरीज के लिए रहता है। ये सारी बातों के साथ साथ अब क्या कर सकते हैं, ये हमारा जो मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल है उसने ये नोटिफिकेशन, मतलब एक तरीके से विज्ञापन तो निकाल ही दिया है। अब क्या हम कर सकते हैं, तो देखो टाइम बहुत है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, तो आप आराम से प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। Samiksha Institute द्वारा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से टारगेट बैच बिल्कुल एग्ज़ाम ओरिएंटेड वे में पढ़ाकर आपका बैच शुरू कर दिया गया है। जल्द से जल्द आप उसको ज्वाइन करें, बिल्कुल टाइम ना गवाते हुए। अगर आपको लग रहा है कि नहीं आपने कुछ पढ़ाई नहीं करी है तो भी आपके पास समय है काफ़ी, आप तैयारी कर सकते हैं, बहुत समय होता है। इस एग्ज़ाम की सबसे अच्छी बात है कि इसमें आपको कोई ये नहीं है कि मतलब आपको फिजिकल देना है, इंटरव्यू देना है, वन डे एग्जाम है, आराम से दें, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और आप पोस्टिंग ले सकते हैं। तो ये वाली चीज़ हो गई। अब इसके बाद क्या है, हमारे द्वारा Samiksha Institute द्वारा स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर कोई बाहर से है तो स्टडी मटेरियल मंगा भी सकता है और ऑनलाइन बैच भी अवेलेबल रहेंगे। साथ ही साथ test series क्या है वो भी रहेगा अपना, सेक्शनल भी रहेगी और फुल लेंथ भी रहेगी। आप सभी चीज़ें हमसे हमसे जुड़िए और जल्द से जल्द, और बाकी जो भी डिटेल्स होंगी Samiksha Institute से रिलेटेड वो अभी आपकी स्क्रीन पे आपको शो कर रही हैं, आप देख सकते हैं, है ना। और आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर भी हम आपको दे रहे हैं स्क्रीन पे, आप देख लीजिए, नोट कर लीजिए, व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you दोस्तों, हम जल्द ही फिर से मिलते हैं।